नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज हम सभी एक ऐसे पौधे के बारे में जानेंगे जिसका हर एक अंग दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, ये बाहर निकले हुए पेट को कम तो करता ही है, साथ ही गठिया 21 दिन में समाप्त कर सकता है। इसका दूध उड़े हुए बालों को उगा सकता है। वैसे तो ये पौधा हर जगह देखने को मिल जाता है, लेकिन इसके उपयोग की जानकारी कम लोगों को है। तो यहाँ हम आपको इसके प्रयोग की जानकारी बता रहे हैं। आक अर्क के पौधे शुष्क, ऊसर और ऊंची भूमि में प्रायः सभी जगह देखने को मिल जाते हैं। इस वनस्पति के विषय में साधारण समाज में यह भ्रांति फैली हुई है कि आक का पौधा विषैला होता है तथा यह मनुष्य के लिए घातक है। इसमें किंचित सत्य जरूर है, क्योंकि आयुर्वेद संहिताओं में भी इसकी गणना उपविषों में की गई है। यदि इसका सेवन अधिक मात्रा में कर लिया जाए तो उल्टी दस्त होकर मनुष्य यमराज के घर तक जा सकता है। इसके विपरीत यदि आक का सेवन उचित मात्रा में योग्य तरीके से चतुर्वैद्य की निगरानी में किया जाए तो अनेक रोगों में इससे बड़ा फायदा होता है। इसका हर अंग दवा है, हर भाग उपयोगी है एवं यह सूर्य के समान तीक्ष्ण, तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है। आइए सबसे पहले इसकी पहचान जानते हैं। यह पौधा अकौवा एक औषधीय पादप है। इसको मदार, मंदार, आक, अर्क भी कहते हैं। इसका वृक्ष छोटा और छत्तादार होता है। पत्ते बरगद के पत्तों के समान होते हैं। हरे सफेदी लिए पत्ते पकने पर पीले रंग के हो जाते हैं। इसका फूल सफेद छोटा छत्तादार होता है। फूल पर रंगीन चित्तियां होती हैं। फल आम के समान होता है जिनमें रुई होती है। आक की शाखाओं में दूध निकलता है। यह दूध विष का काम कर देता है। आक गर्मी के दिनों में रेतीली भूमि पर होता है। चौमासे में पानी बरसने पर सूख जाता है। अब आइए जानते हैं इसके नौ प्रकार के अद्भुत लाभों के बारे में। आक के पौधे की पत्ती को उल्टा, उल्टा का मतलब है पत्ते का खुरदुरा भाग, इसको उल्टा करके पैर के तलवे से सटाकर मोजा पहन लें। सुबह और पूरा दिन रहने दें। रात में सोते समय निकाल दें। एक सप्ताह में आपका शुगर लेवल सामान्य हो जाएगा, साथ ही बाहर निकला हुआ पेट भी कम हो जाएगा। आक का हर अंग दवा है, हर भाग उपयोगी है। यह सूर्य के समान तीक्ष्ण, तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है। कहीं कहीं इसे वानस्पतिक पारद भी कहा गया है। आग के कोमल पत्ते मीठे तेल में जलाकर अंडकोश की सूजन पर बांधने से सूजन दूर हो जाती है तथा कड़वे तेल में पत्तों को जलाकर गर्मी के घाव पर लगाने से घाव अच्छा हो जाता है। इसके कोमल पत्तों के धुएँ से बवासीर शांत होती है। आग के पत्तों को गर्म करके बांधने से चोट अच्छी हो जाती है, सूजन दूर हो जाती है। आग की जड़ के चूर्ण में काली मिर्च पीसकर मिला लें और छोटी छोटी गोलियाँ बनाकर खाने से खांसी दूर हो जाती है। आग की जड़ की राख में कड़ुआ तेल मिलाकर लगाने से खुजली अच्छी हो जाती है। आग की सूखी डंडी लेकर उसे एक तरफ से जला लें और दूसरी ओर से नाक द्वारा उसका धुआँ जोर से खींचे, सिर का दर्द तुरंत अच्छा हो जाता है। आग का पत्ता और डंठल पानी में डालकर रखें, उसी पानी से आबदस्त लें तो बवासीर अच्छी हो जाती है। आग की जड़ का चूर्ण गर्म पानी के साथ सेवन करने से उपदंश यानी कि गर्मी रोग अच्छा हो जाता है। उपदंश के घाव पर भी आग का चूर्ण छिड़कना चाहिए। आग ही के काढ़े से घाव को धोना चाहिए। आग की जड़ को पानी में घिसकर लगाने से नाखून के रोग अच्छे हो जाते हैं। आग की जड़ छाया में सुखाकर पीस लें और उसमें गुड़ मिलाकर खाने से शीत ज्वर शांत हो जाता है। आग की जड़ दो सेर लेकर उसको चार सेर पानी में पका लें। जब आधा पानी रह जाए तब जड़ निकाल लें और पानी में दो सेर गेहूं छोड़ें। जब जल नहीं रहे तब सुखाकर उन गेहूँ का आटा पीसकर पाव भर आटा की बाटी या रोटी बनाकर उसमें गुड़ और घी मिलाकर प्रतिदिन खाने से गठिया बाद दूर होती है। बहुत दिन की गठिया 21 दिन में अच्छी हो जाती है। आग का दूध पाँव के अंगूठे पर लगाने से दुखती हुई आंख अच्छी हो जाती है। बवासीर के मस्सों पर लगाने से मस्से चले जाते हैं। बर्रे कांटे में लगाने से दर्द नहीं होता। चोट पर लगाने से चोट शांत हो जाती है। जहाँ के बाल उड़ गए हों वहाँ पर आग का दूध लगाने से बाल उगाते हैं, लेकिन ध्यान रहे इसका दूध आंख में नहीं जाना चाहिए वरना आंखें खराब हो जाती हैं। हमने जो ये आपको उपाय बताए वो आप सावधानी से करें, क्योंकि हम बताए जितना ही ये कारगर होता है उतना ही इसका साइड इफ़ेक्ट भी है, यानी कि अगर आपने सही ढंग से नहीं इस्तेमाल किया तो आपको नुकसान भी हो सकता है। इसलिए बहुत सावधानी के साथ इसका प्रयोग करें तो आपके लिए बेहद लाभकारी औषधि साबित होगी ये। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।